नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत अच्छे हैं, आप बताइएगा। हम भी बहुत बहुत बढ़िया है, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। और मुझे उम्मीद है कि होली की थकान आपकी उतर गई होगी और उसके बाद अब आप वापस अपने उसी ट्रैक पर आ गए हैं जहां आप होली से पहले थे। आइए पूरी शिद्दत के साथ अपनी बातों को आगे बढ़ाते हैं। एग्जम्पशन चैप्टर तक का हमारा रिवीजन हो चला है, अब हम बात करते हैं आगे। मैं आपको लिख लिख कर भी रिवाइज कराऊंगा और बुक से देखकर भी हम बातों को रिवाइज करके चलेंगे। ठीक बेबी? Yes sir. तो जैसा कि हम जानते हैं, सबसे पहले गुड्स और सर्विस चेक किया जाता है। अगर वो होता है तो फिर हम लोग सप्लाई की बात करके चलते हैं, सप्लाई है या नहीं। सप्लाई आपकी इंट्रास्टेट या फिर इंटरस्टेट कैसी भी हो सकती है। उसके बाद फिर बात होती है टैक्सेबल पर्सन को लेकर, और टैक्सेबल पर्सन के थ्रू अगर सप्लाई की गई है तो जीएसटी लेवी हो जाता है। और अगर इसमें कोई किसी प्रकार की एग्जम्पशन नहीं है तो फिर यहाँ पर आकर हम श्योर हो जाते हैं कि जीएसटी का पेमेंट करना ही करना है। और जब ये तय हो जाता है जीएसटी का पेमेंट करना है तो फिर आगे नंबर आता है कि भाई इसे कंप्यूट करने का फॉर्मूला बताइए। तो कंप्यूट करने के लिए हमें चाहिए होती है एक असेसेबल वैल्यू, एक रेट ऑफ टैक्स चाहिए होता है, और अगर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन तो रेट ऑफ एक्सचेंज की हमें बात करनी होती है। हम सबसे पहले बात करते हैं वैल्यू की। पहली प्रायोरिटी पर यह देखा जाता है नंबर एक पर आकर कि जो ट्रांजैक्शन वैल्यू है वही बन जाती है आपकी असेसेबल वैल्यू। ठीक है, लेकिन ऐसा होने के लिए यह जरूरी है कि ट्रांजैक्शन वैल्यू अवेलेबल होनी चाहिए और साथ में वो रिलायबल भी होनी चाहिए। अगर ये अवेलेबल नहीं है या रिलायबल नहीं है तो ऐसे में हमें जाना पड़ता है वैल्यूएशन रूल्स की तरफ, उनके मुताबिक ये बात अपनी सेट करी जाती है। तो first of all we are discussing what is the transaction value. तो ट्रांजैक्शन वैल्यू के लिए बोलता है कि जो प्राइस है एक्चुअली पेड और पेबल जो है उसे आप यहां पर रख दीजिएगा, और इसके अंदर आपको कुछ एक एडजस्टमेंट्स करनी होती हैं। एडजस्टमेंट होती है इडियट्स की। यस, इडियट्स के लिए एडजस्टमेंट करी जाती है। जो पहला आई निकल के आता है इसका मतलब है आपके इंसीडेंटल एक्सपेंसेस जो होते हैं, मेन सप्लाई से कनेक्टेड जो भी आपके एसोसिएटेड या इंसीडेंटल एक्सपेंसेस हैं, लोडिंग, अनलोडिंग, हैंडलिंग एटसेट्रा, फलाना ढिमका, इवन फ्रेट, इन सबको हम असेसेबल वैल्यू के अंदर ही क्लब कर देते हैं। जी हाँ, फ्रेट। अगर मान लीजिए आपने कमिटमेंट कर रखा है पार्टी के साथ कि आप उसकी फैक्ट्री तक माल को पहुंचा कर दोगे, ठीक, और उसमें क्वेश्चन के अंदर फ्रेट आपको अलग से दे रखा है, तो फ्रेट आपको यहां पर ऐड करना होता है। फ्रेट पर उसका अपना अलग से जीएसटी रेट मत लगाइएगा, आप उसे मेन प्रोडक्ट की या मेन सप्लाई की वैल्यू में ऐड करने के बाद जो वैल्यू आएगी उस पर ही हम अपना फाइनली टैक्स कैलकुलेट करके चलेंगे। ये अपना आता है अगला पॉइंट डिस्काउंट का।
डिस्काउंट कई तरीके से दिया जा सकता है। प्राइस को रिड्यूस करके भी डिस्काउंट दिया जा सकता है, क्वांटिटी को बढ़ाकर भी डिस्काउंट दिया जा सकता है, डिस्काउंट किसी भी नाम से दिया जा सकता है। जीएसटी के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्काउंट को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करके चलते हैं। एक है अपना प्री सप्लाई और एक होता है अपना पोस्ट सप्लाई करके। प्री सप्लाई का मतलब हो गया वो डिस्काउंट जो कि सप्लाई के वक्त हमें पता है कि कितना डिस्काउंट दिया जा रहा है, और ऐसा जो डिस्काउंट होता है वो इनवॉइस के अंदर रिकॉर्ड हो जाता है, उसमें शामिल हो जाता है। तो क्वेश्चन के अंदर ये बात दे रखी होगी कि जो डिस्काउंट दिया गया है वो इनवॉइस में रिकॉर्ड कर लिया गया है, तो मतलब ये कि वो आपका प्री सप्लाई डिस्काउंट है। सौ रुपये की वैल्यू थी, दस रुपये का डिस्काउंट है, नब्बे रुपये प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल हो जाएगा और नब्बे रुपये पे जीएसटी की बात हम करके चलेंगे, तो ये बड़ा आसान होता है। दूसरी बात, गलती कहां पर होती है? यहां पर आकर जो पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट होता है इसके बेनिफिट पाने के लिए दो बातों का पूरा होना बहुत जरूरी है। नंबर एक कि यहां पर एक एग्रीमेंट सप्लायर और रेसिपिएंट के बीच में जरूर जरूर होना चाहिए रिगार्डिंग द डिस्काउंट. डिस्काउंट भले ही ना पता हो सप्लाई के वक्त, लेकिन उसके होने की संभावना या उसका जो एग्रीमेंट है वो जरूर जरूर होना चाहिए। और दूसरा, जब एक्चुअली डिस्काउंट पास ऑन किया जाएगा by way of credit note, तो ऐसे में जो रेसिपिएंट आदमी है, अगर बी टू बी सप्लाई रही है तो उसे अपना जो करस्पॉन्डिंग आईटीसी है वो रिड्यूस करना पड़ेगा। अगर वो करस्पॉन्डिंग आईटीसी रिड्यूस नहीं करता है तो भाई फिर बात नहीं बनेगी। तो ध्यान दीजिए, दोनों की दोनों शर्तें पूरी होती हैं तभी कहीं जाकर सप्लायर अपनी लायबिलिटी को कम कर पाता है। जैसा कि आप जानते हैं क्रेडिट नोट का नेचर जो होता है, जहां भी जाता है नेगेटिविटी फैलाता है। सबसे पहले ये मेन इनवॉइस के साथ चूंकि कनेक्ट होता है, मेन इनवॉइस के वैल्यू को कम करता है, सप्लायर के लायबिलिटी को कम करता है और रेसिपिएंट के आईटीसी को कम कर देता है। तो रेसिपिएंट अगर अपना आईटीसी घटाने के लिए तैयार है, घटा रहा है, तभी इसकी घटी हुई लायबिलिटी को एक्सेप्ट किया जाएगा, अदरवाइज नहीं किया जाएगा, ऐसे करके बोल देते हैं। अगला आई आता है यहां पर आपका इंटरेस्ट एंड पेनल्टीज जो होती हैं उनकी बात करते हैं। इंटरेस्ट को हम तीन इंटरेस्ट एक तरह के होते हैं और तीन एक तरह के होते हैं। मतलब, मतलब ये कि इंटरेस्ट ऑन लोन, एडवांस और डिपॉजिट है, लोन, एडवांस और डिपॉजिट है, फिर तो ये आपका एग्जम्पशन रूट से बाहर हो जाता है, उसे जोड़ने या ना जोड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। लेकिन अगर जो इंटरेस्ट है वो डेफर्ड कंसीडरेशन पर है या डिलेड कंसीडरेशन पर है या क्रेडिट कार्ड रिलेटेड चार्जेस हैं, तो ये डेफिनेटली जीएसटी के दायरे में आते हैं। हालांकि इंटरेस्ट पर जीएसटी लगाना गलत है, पुराने समय के अंदर भी इस पर जीएसटी नहीं लगाया जाता था, लेकिन थोड़ी कचर कचर रहती थी पुराने सिस्टम के अंदर आकर। गवर्नमेंट ने जीएसटी में आकर इस पर इंटरेस्ट पर जीएसटी लगाया है, लेकिन साथ में एक रिलैक्सेशन दे दिया है। क्या कि इंटरेस्ट के बारे में यह बोला गया कि इंटरेस्ट जब मिले जितना मिले, जब मिले, जितना मिले, उसको ऑलवेज इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी मानते हुए, जो मिले, जब मिले, जितना मिले, उसे इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी मानते हुए आपको जीएसटी का पेमेंट करना पड़ेगा। इसके लिए आपको क्वेश्चन के टोन को थोड़ा ठीक से देखना होगा। वो आपसे क्या पूछ रहा है, क्या वो आपसे टोटल जीएसटी पूछ रहा है या वो साथ में ड्यू डेट भी पूछ रहा है। मान लीजिए मेन ट्रांजैक्शन आपकी जनवरी में हुई है और इंटरेस्ट के साथ जो पेमेंट हुआ है वो आपका अक्टूबर महीने के अंदर हुआ है, तो मेन ट्रांजैक्शन में जो जीएसटी बना उसकी ड्यू डेट आएगी ट्वेंटिएथ फरवरी करके, लेकिन जो इंटरेस्ट वाला कंपोनेंट है उसकी ड्यू डेट आएगी अगले महीने के 20 तारीख, यानी कि ट्वेंटिएथ नवंबर यहां निकल के आएगी। और इंटरेस्ट का जो पैसा होगा that will always be treated as inclusive of GST, तो उसमें से हम वैल्यू को वैसे करके निकाल पाएंगे और अपना जीएसटी कैलकुलेट कर पाएंगे। ईडीओ, अब आता है आपका ओ करके। ओ करके क्या है? ओ है जैसे सप्लायर का ऑब्लिगेशन, ये सप्लायर है, ये रेसिपिएंट है। मान लीजिए कोई सप्लायर का ऑब्लिगेशन था जिसमें सप्लायर को थर्ड पार्टी को पे करना था, लेकिन सप्लायर के कहने पर क्या हुआ, उसने रेसिपिएंट को इंस्ट्रक्शन दे दी कि भाई तुम मुझे दोगे फिर मैं उसे दूंगा, एक काम करो जो तुम मुझे देना चाहते हो मान लो 100 रुपये, उसमें से मुझे 100 रुपये देकर 10 रुपये आप इसे दे दो और बाकी 90 रुपये आप मुझे दे दीजिएगा। तो प्रैक्टिकली है तो ये कंसिडरेशन का पार्ट ही, इसलिए 90 ये और 10 ये, इस 100 रुपये को यहाँ पर हम असेसेबल वैल्यू की तरह ट्रीट करके चलते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि अगर कोई सप्लायर का ऑब्लिगेशन था और पेड बाय रेसिपिएंट कर दिया जाता है तो उसको भी यहाँ पर शामिल किया जाता है। आगे आता है आपका टी करके। टी का मतलब है अदर टैक्सेस। अदर टैक्स मतलब आप जीएसटी को छोड़ दीजिए और जो कॉम्पनसेशन सेस है आप उसे छोड़ दीजिए। इसके अलावा कोई आपको किसी भी तरह का अदर टैक्स मिलता है तो उसको यहां पर हम शामिल करके चलते हैं। हालांकि यह गलत है, ये कास्केडिंग क्रिएट करता है, लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं, इसको यहां पर ऐड किया जाएगा। अगर इंपोर्ट कर रहे हैं तो पहले इंपोर्ट ड्यूटी को ऐड किया जाएगा, उसके बाद जीएसटी कैलकुलेट करेंगे। अगर टोबैको है तो पहले सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी को ऐड किया जाएगा, उसके बाद हम जीएसटी की अपनी बात करके चलते हैं। पर ध्यान दीजिएगा, जो टीसीएस होता है आपके इनकम टैक्स के अंदर, ये टीसीएस आपका कोई फाइनल टैक्स नहीं होता है, ये जस्ट इंटरिम लेवी होती है और इनके ऑब्जेक्टिव होते हैं कि भाई सिचुएशन को, ट्रांजैक्शन को कंट्रोल करना, बाकी इनका ऑब्जेक्टिव कोई पैसा कमाना नहीं होता है। यहाँ टीसीएस से किसी कोई फायदा या नुकसान नहीं होता, जस्ट, जस्ट एक कंट्रोलिंग टूल, इंटरिम लेवी होती है। फाइनली क्या बना क्या नहीं बना वो तो at the end of the year ही पता लगता है। इसलिए हम इसे टैक्स नहीं बुलाते हैं, और अगर ये टैक्स नहीं बनता है तो फिर ये अदर टैक्स की कैटेगरी में भी नहीं आएगा, और अदर टैक्स की कैटेगरी में आएगा तो फिर ये इंक्लूड भी नहीं किया जाएगा। मतलब मान लीजिए जैसे तेंदू लीव्स की हम बात करते हैं, तेंदू लीव्स पर टीसीएस आता है इनकम टैक्स के अंदर, 1 लाख रुपए की वैल्यू है, 5% का टीसीएस उस पर आ जाता है 5,000 रुपये का, वैल्यू हो गई 1,05,000 रुपये।
तेंदू लीव्स पर 18% का जीएसटी अपना बनता है, तो जीएसटी 1 लाख पे आएगा या 1,05,000 पे आएगा? सर ये 1 लाख रुपए के ऊपर कैलकुलेट किया जाएगा। ठीक, तो इडियट्स एस का मतलब हो गया आपका यहां सब्सिडी से लेकर। सब्सिडी की बातों को हम दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। पहला पार्ट इसका निकल के आता है जहां पर तीन शर्तें आपको चेक करनी होंगी। जो सब्सिडी है ये दी जानी चाहिए, गिवन टू सप्लायर होनी चाहिए। जो सब्सिडी है ये गिवन बाय गवर्नमेंट होनी चाहिए और ये आपकी यूनिट लिंक्ड भी होनी चाहिए कि जिस प्रोडक्ट या में आप डील कर रहे हैं उस पे पर यूनिट प्राइस इंपैक्ट सीधा सीधा कैलकुलेटेबल हो, वैसे वाले फॉर्म में दी जानी चाहिए, तभी इसका हम असर निकाल सकते हैं। अगर तीनों की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं फिर तो अपने इस सब्सिडी को हम लोग एक्सक्लूड करके चलेंगे। अगर इनमें से एक भी कंडीशन रह गई तो फिर इसको हम एक्सक्लूड नहीं कर सकते हैं। अब सब्सिडी को लेकर आपके सामने चार तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। चार सिचुएशन क्या, मान लीजिए आपको यहां पर 10,000 की वैल्यू ये गिवन है कि भाई मेरे मेन सप्लाई की वैल्यू 10,000 है। सब्सिडी के बारे में बोला जा सकता है कि ये जो 10,000 की वैल्यू दी हुई है ये नेट ऑफ सब्सिडी करके दी हुई है। नेट ऑफ सब्सिडी का मतलब हो गया कि सब्सिडी इसमें से घटी हुई है और सब्सिडी दी थी गवर्नमेंट ने आपके, तो घटी हुई है और गवर्नमेंट देती तो वैसे भी घटाना ही होता है, तो फाइनल वैल्यू घटाना है और घटी हुई ही है, तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं, 10 का 10 पूरा यहां पर आ जाएगा। अगर मान लेते हैं ये दिया हुआ आपका प्राइस नेट ऑफ सब्सिडी, लेकिन यानी कि वो सब्सिडी उस वैल्यू में से घटी हुई है ऑलरेडी, लेकिन अगर ये दिए नॉन गवर्नमेंट ने, तो नॉन गवर्नमेंट ने दिए तो प्रिंसिपली वो घटनी नहीं चाहिए, इसलिए हम उसको एड बैक कर देते हैं। सब्सिडी का अमाउंट अगर 1000 का है तो यहाँ पर वैल्यू अपनी 11,000 निकल कर आ जाएगी। अगली पोजीशन आपके सामने आ सकती है कि जो 10,000 की वैल्यू दे रखी है इसमें से अभी सब्सिडी घटी हुई नहीं है, ये एक ग्रॉस वैल्यू आपको दी हुई है और आगे बताता है कि सब्सिडी गवर्नमेंट ने दी है, सप्लायर को दी है, यूनिट लिंक्ड ही करके दी है, तो ऐसी अवस्था में आपको वो घटानी है। तो 10,000 की वैल्यू अगर ग्रॉस है और 1000 रुपये की सब्सिडी है तो असेसेबल वैल्यू यहां पर 9,000 रुपी आ जाएगी। ठीक, अगला पॉइंट, मान लीजिए तो ग्रॉस थी लेकिन ये सब्सिडी दी है आपकी नॉन गवर्नमेंट ने, तो इसमें मतलब अभी घटी हुई नहीं है, बट चूंकि आपको घटानी भी नहीं है क्योंकि नॉन गवर्नमेंट ने दी है, तो जो फिगर है वो एज it is आपकी यहाँ ऊपर कर आ जाएगी। तो इस प्रकार से चार तरह से आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर सब्सिडी को लेकर। तो ये बात होगी आपके इडियट्स को यहाँ लेकर हो जाती है। अब दो नई चीजें और सामने निकल कर आई हैं। एक आया है एनसीबी, नो क्लेम बोनस जो होता है, जो अगर मान लीजिए मैंने पिछले साल में इंश्योरेंस कंपनी से अपनी कार का कोई क्लेम वगैरह नहीं लिया है तो कंपनी मुझे वहाँ पर डिस्काउंट ऑफर कर देती है एक तरीके से नो क्लेम बोनस करके, और मेरा करंट का प्रीमियम बनता है सपोज करो सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ का, और ट्वेंटी परसेंट की इसमें मुझे मिल रही है एनसीबी आकर, तो ट्वेंटी परसेंट घटाऊंगा इसमें से तो ये आ जाएगा बत्तीस सौ रुपये यहाँ पे घट जाएंगे, और चौदह हज़ार आठ सौ ये मेरा नेट प्राइस होगा। इसी को असेसेबल वैल्यू की तरह ट्रीट करके चलेंगे। यानी कहने का मतलब ये कि एनसीबी को आप ऐसे ट्रीट करेंगे जैसे कि आपकी ये, अ, प्री सप्लाई डिस्काउंट होता है, इसके अलावा और किसी भी तरीके से नहीं देखा जाएगा। एक और बात समझिए जरा, जैसा कि नॉर्मली हम जानते हैं, अगली बात बता रहा हूं, जैसे कि यहाँ पे आपके ये बैंक हो जाता है और इधर ये कस्टमर आदमी हो जाता है, और यहाँ से कोई दो हज़ार रुपये तक की ट्रांजैक्शन कार्ड के थ्रू करी जाती है, तो वैसे वाले केस में जो भी इस पर बैंक के अपने चार्जेस बनते हैं उन चार्जेस के ऊपर मान लीजिए दो परसेंट से बैंक चार्ज बन गए चालीस रुपये के, तो इन चालीस रुपये के ऊपर अपना जीएसटी नहीं लगाया जाता है, ऐसा लॉ में ऑलरेडी दिया हुआ है। अब यहाँ पर एक नई बात निकल के सामने ये आई कि मान लीजिए ये यहाँ पर आपका बैंक हो जाता है, इधर आपका एक कस्टमर है और कस्टमर लो वैल्यू भीम यूपीआई ट्रांजैक्शन करता है या रुपे कार्ड के थ्रू अपनी ट्रांजैक्शन करता है, गरीब का ये कार्ड होता है, ठीक है जी। तो ऐसे में, अ, गवर्नमेंट ने बैंक्स को इंस्ट्रक्शन दी कि भाई जैसे मान लो ट्रांजैक्शन हज़ार रुपये की यहाँ पर थी, तो गवर्नमेंट ने कहा कि आप हज़ार रुपये के ऊपर बैंक चार्जेस ही नहीं लोगे तो जीएसटी लगने या ना लगने का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि बैंक चार्जेस ही नहीं है। ऐसे में बैंक मुंह बना के बैठ जाता, मुंह फुला के कहते ये क्या तरीका साहब, अपने रुपे कार्ड को प्रमोट करने के लिए आप हमारे सीने पे क्यों लात मार रहे हो साहब, ये तो गलत हो जाएगा। तो गवर्नमेंट ने कहा चिंता मत करो, आपको जो भी नुकसान हुआ है इसे आपको हम कंपनसेट कर देंगे, कस्टमर से आपको नहीं लेना है, हम कंपनसेट करके चलेंगे in the form of subsidy, हम आपको ट्रांजैक्शन वाइज सब्सिडी के रूप में यहाँ पर पैसा रिम्बर्स कर देंगे, एक तरीके से ऐसा है। तो ये एक प्रकार की सब्सिडी है, गिवन टू सप्लायर ही है और यूनिट पर ट्रांजैक्शन बेसिस के हिसाब से कैलकुलेट की जाती है। तो ऐसे में इसको भी ट्रांजैक्शन वैल्यू से एक्सक्लूड कर दिया जाएगा because it fulfils all the three conditions. तो ऐसे करके यहां पर आपकी बात हो जाती है। आइए अब चलते हैं बुक की तरफ। यहां सेक्शन नंबर पंद्रह आपका एप्लीकेबल होता है, इधर यहां देख सकते हैं इसको हम, वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाईज को लेकर। तो सबसे पहले आ गया value of taxable supply of goods और service will be the price actually paid और पेबल। ठीक है, इसमें हम इडियट्स वाली ट्रांजैक्शंस अपनी करके चल रहे हैं, जितने भी ऑल अदर टैक्सेस हैं उनको यहाँ पर इंक्लूड किया जाएगा। सप्लायर की कोई लायबिलिटी बनती है अगर और वो पेड बाय रेसिपिएंट कर दी जाती है तो उसको यहाँ पर इंक्लूड किया जाता है। इंसिडेंटल एक्सपेंसेस हैं, लोडिंग, अनलोडिंग, पैकेजिंग एटसेट्रा, सबके सब शामिल किए जाते हैं। इंटरेस्ट एंड लेट फी जो है अपना उसको भी यहाँ पर हम ऐड करके चलते हैं, लेकिन उसके लिए हमें पता है कि यार वो अपना लाइक, इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी की तरह ट्रीट करके चलते हैं। Interest on loan advance deposit है वो एग्जेम्प्टेड है, इसलिए ऐड करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये छोटी सी क्लैरिफिकेशन है और क्लैरिफिकेशन के अंदर सिर्फ इतना ही बताया गया है कि अगर आपका interest on loan advance deposit है फिर तो वो एग्जेम्प्ट होगा, लेकिन अगर आपका जो इंटरेस्ट है वो डिलेड पेमेंट पर है तो फिर अपना वो भाई ऑब्वियस सी बात है टैक्सेबल यहाँ पे कर दिया जाएगा। सब्सिडी के बारे में तीन बातें दे रखी हैं। सब्सिडी जो है वो आपकी गिवन बाय द गवर्नमेंट है, सब्सिडी गिवन टू सप्लायर है और ये यूनिट प्राइस से लिंक्ड है आपकी, तो ऐसे में इसको एक्सक्लूड कर देंगे, अदरवाइज हम इसको शामिल रख के चलेंगे। ये आ गया जहां पर कि गवर्नमेंट ने बैंक चार्जेस जो होते हैं लो वैल्यू भीम यूपीआई ट्रांजैक्शंस हैं या रुपे डेबिट कार्ड वाले जो ट्रांजैक्शंस हैं उन पे बैंक चार्जेस तो नहीं है, लेकिन इसके लिए सरकार बैंक्स को कॉम्पनसेट करके चलती है, इंसेंटिव देकर चलती है, तो ऐसे इंसेंटिव को एज ए सब्सिडी ट्रीट करके चलेंगे। ऑल द कंडीशन सेटिस्फाइड हैं तो यहाँ पर आकर उस पर जीएसटी की बात नहीं करी जाएगी। डिस्काउंट के बारे में बता रखा है, डिस्काउंट कब कैसे दिया जाता है, और असल चीज़ है ये टाइम ऑफ डिस्काउंट क्या होता है जीएसटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखने में कि प्री सप्लाई होता है और एक आपका पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट यहाँ पर कंसिडर किया जाता है। दोनों के बारे में बता रखा है कि जो प्री सप्लाई डिस्काउंट है आपका वो तो ऑटोमेटिकली इनवॉइस के अंदर इनबिल्ट हो जाता है, लेकिन जो पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट उसमें दो बातें पूरी होनी चाहिए, एक एग्रीमेंट होना चाहिए और साथ में जो करस्पॉन्डिंग आईटीसी है उसे रेसिपिएंट क्रेडिट नोट के बेस पर रिड्यूस कर ले तो ही बात बनेगी, अदरवाइज बात नहीं बनेगी। यहां बोलता है एनसीबी को लेकर जो नो क्लेम बोनस है आपका, वो नो क्लेम बोनस जो है उसे एज ए डिस्काउंट यहां पर ट्रीट करके चलेंगे और उसे हम यहां पर कंसीडरेशन का हिस्सा नहीं बनाएंगे, I mean to से उसे एक्सक्लूड करवा दिया जाएगा, वैसे यहां पर बोला गया है। एक असेसेबल वैल्यू का मतलब टैरिफ वैल्यू भी लिया जाता है, ये सब जस्ट आपके देखने के लिए। और वैसे भी जो ऑनलाइन मनी गेमिंग वाला जो इस बार नया कंसेप्ट निकल के आया है उसमें जो एंट्री फीस होती है गेम में आने की, उस एंट्री फीस को ही असेसेबल वैल्यू के तौर पर कंसिडर कर लिया जाता है। एंड उसकी प्रॉपर समरी मैंने पूरे चैप्टर की यहाँ पर दे रखी है, आप इसे देख सकते हैं। सब्सिडी वाले केस भी यहाँ पर बनाकर देख रखे हैं, मतलब अगर आप सिर्फ समरी को देख के जाएंगे तो काम हो जाएगा। प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल, इंसिडेंटल एक्सपेंसेस, डिस्काउंट के बारे में दोनों बातें आ गई अपनी, इंटरेस्ट के बारे में ये आ गया, जो मिला जब मिला, इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी मानो और भर के चलो। ऑब्लिगेशन आ गया, अदर टैक्सेस की बात यहाँ पर आ गई, टीसीएस टैक्स नहीं है इसलिए हटा के चलेंगे। सब्सिडी के बारे में तीन कंडीशन पूरी होनी चाहिए और जो सब्सिडी के चार केस मैक्सिमम पॉसिबल बन सकते हैं जो मैंने आपको बताए थे वो आपके इधर साइड में आ जाते हैं। और ऐसे करके बड़े ही कम समय के अंदर आपका ये चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अगले पार्ट में आपके लिए डिस्कस करता हूँ कॉम्पोजिशन स्कीम।